नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी। आप देख रहे हैं दिन भर की बड़ी खबर। समलैंगिकों का ध्यान रखने वाली सुषमा द्विवेदी वैवाहिक कारोबार के क्षेत्र में कठिन है। वो कहती हैं कि अमेरिका में महिला पंडित का मिलना लगभग मुश्किल है। मेरी जानकारी में ऐसे 10 लोग हैं, इनमें से कोई भी समलैंगिकों और किन्नरों को अपनी सेवाएं नहीं देते हैं। साल 2016 में मिसेस द्विवेदी ने न्यूयॉर्क में पर्पल पंडित प्रोजेक्ट की शुरुआत भी की थी। ये समलैंगिकों के लिए विवाह, बच्चों का नामकरण, गृह प्रवेश, व्यवसाय की शुरुआत जैसी धार्मिक सुविधाएं मुहैया कराता है। उन्होंने अब तक 33 शादियां कराई हैं, जिनमें से लगभग आधी समलैंगिकों की ही हैं। जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष आरसीपी सिंह के केंद्र में मंत्री बन जाने के बाद से ही राष्ट्रीय अध्यक्ष को लेकर चर्चा तेज हो गई है। चर्चाओं के दौर में सबसे ऊपर पूर्व केंद्रीय मंत्री उपेंद्र कुशवाहा का नाम चल रहा है, लेकिन कुशवाहा अगर राष्ट्रीय अध्यक्ष बनते हैं तो संगठन में ऊपर से लेकर नीचे तक कई बदलाव करने पड़ सकते हैं। वहीं इनके अध्यक्ष बनते ही सोशल इंजीनियरिंग के लिए मशहूर नीतीश कुमार का पूरा समीकरण ध्वस्त होता दिख रहा है। अपने ही समाज से आने वाले आरसीपी सिंह को नीतीश कुमार ने पहले राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाया, फिर उन्हें केंद्र में मंत्री भी बना दिया गया, जबकि आरसीपी सिंह से सीनियर नेता अपनी बारी के इंतजार में रह गए। दुनिया डेल्टा वेरिएंट को लेकर चिंतित है। इसी बीच ब्रिटेन के वैज्ञानिकों ने दावा किया है कि फाइजर का टीका कोरोना के डेल्टा वेरिएंट के लक्षण वाले संक्रमण से बचाने में अठासी फीसदी तक असरदार है। इससे पहले डेल्टा वेरिएंट के खिलाफ स्कॉटलैंड के वैज्ञानिकों ने फाइजर के टीके को 80 फीसदी जबकि कनाडा के वैज्ञानिकों ने सतासी फीसदी कारगर बताया था। इजरायल के स्वास्थ्य मंत्रालय ने हाल ही में बताया था कि फाइजर कंपनी का टीका कोरोना के सभी वेरिएंट के खिलाफ चौसठ फीसदी असरदार है। इससे पहले मई में इजराइल ने टीके को पंचानवे फीसदी असरदार बताया था। टीके के असर को लेकर अलग-अलग परिणामों को लेकर भी दुनिया भर में बहस शुरू हो गई है। देश में पहली बार भोपाल एम्स में हुए कोविड शवों के पोस्टमार्टम में जो रिपोर्ट सामने आई है उसे जानकर आप हैरान रह जाएंगे। भोपाल एम्स में 21 कोविड शवों की ऑटोप्सी के बाद खुलासा हुआ है कि कोरोना वायरस ने न सिर्फ फेफड़े बल्कि किडनी, ब्रेन, पेनक्रियाज, लीवर और हार्ट तक पहुंचकर अपना घातक असर दिखाया है। भोपाल एम्स की स्टडी से इस बात का भी खुलासा हुआ है कि मौत के 20 घंटे बाद तक कोरोना वायरस संक्रमित मरीज के शरीर में पाया गया और मृत व्यक्ति की आरटीपीसीआर टेस्ट रिपोर्ट भी पॉजिटिव आई।
दिल्ली के कुछ हिस्सों में गुरुवार रात को झमाझम बारिश हुई, जिससे लोगों को भीषण गर्मी से राहत मिल गई है। मौसम विभाग के अनुसार राष्ट्रीय राजधानी में तापमान 41.8 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया, जो सामान्य से 5 डिग्री ज्यादा था। दिल्ली में गुरुवार को इस महीने चौथे दिन भी लू चली। मौसम विज्ञान विभाग के मुताबिक शहर में भीषण गर्मी पड़ रही है। दिल्ली में 1 जुलाई को पारा तिरालीस दशमलव एक डिग्री सेल्सियस था, 2 जुलाई को तिरालीस दशमलव तीन डिग्री सेल्सियस और 7 जुलाई को बयालीस दशमलव छह डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया था। मैदानी इलाकों में भीषण गर्मी की घोषणा तब की जाती है जब अधिकतम तापमान 40 डिग्री सेल्सियस से ज्यादा और सामान्य से कम में 4.5 डिग्री सेल्सियस ज्यादा हो। मोदी कैबिनेट विस्तार के एक दिन बाद अपनी नई टीम के साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुरुवार को वर्चुअली बैठक की। इस बैठक में कृषि और स्वास्थ्य क्षेत्रों समेत कई महत्वपूर्ण फैसले लिए गए। प्रधानमंत्री मोदी ने खुद ट्वीट करते हुए कहा कि कोरोना के खिलाफ लड़ाई को और मजबूत बनाने के लिए तेईस हजार करोड़ रुपए से ज्यादा के एक नए पैकेज को मंजूरी दी गई है। इसके तहत देश के सभी जिलों में पीडियाट्रिक केयर यूनिट से लेकर ICU bed, oxygen storage, ambulance और दवाओं जैसे जरूरी इंतजाम भी किए जाएंगे। कैबिनेट बैठक के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस को संबोधित करते हुए केंद्रीय सूचना और प्रसारण मंत्री अनुराग ठाकुर ने कहा कि किसानों को मंडी के जरिए 1 लाख करोड़ रुपए दिए जाएंगे। अनुराग ठाकुर ने कहा कि पिछले साल 15 मई को एग्रीकल्चर फंड का गठन किया गया था, उसे एपीएमसी को मजबूत करने के लिए किया गया था। उन्होंने कहा कि इस फंड में वित्तीय योगदान के तरीके में बदलाव किया गया है। अनुराग ठाकुर ने आगे कहा कि कोरोना से लड़ने के लिए 23,123 करोड़ रुपए के इमरजेंसी पैकेज को कैबिनेट ने मंजूरी दी है। एपीएमसी में मंडियों के सशक्तिकरण के लिए भी काम किया जा रहा है। भारत के लोगों को जल्द ही एक और वैक्सीन का विकल्प मिल सकता है। इस महीने के आखिर तक या अगले महीने की शुरुआत में डीएनए तकनीक पर बनी इस वैक्सीन को लॉन्च किया जा सकता है। अब तक देश में इस्तेमाल हो रही तीनों वैक्सीन से ये कई मायनों में अलग है। सबसे पहले ये डीएनए तकनीक पर बनी है। ये 3 डोज की है। इस, इसे रूम टेम्परेचर पर भी रखा जा सकता है और ये निडल फ्री रहेगी। इसमें इंजेक्शन की जगह जेट इंजेक्टर का इस्तेमाल किया जाएगा। इसे दवा कंपनी जायडस कैडिला ने बनाया है और ये दुनिया का पहला डीएनए प्लाज्मिड वैक्सीन भी है। भारत में इसके इमरजेंसी इस्तेमाल के लिए डीजीसीआई से मंजूरी मांगी गई है। National technical advisory group of immunisation के चेयरपर्सन डॉक्टर एन के अरोड़ा ने बताया कि ये पहली डीएनए वैक्सीन है। ये एक महीने के आखिरी हफ्ते या अगस्त के पहले हफ्ते तक लॉन्च हो सकती है।
उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में ब्लॉक प्रमुख चुनाव के लिए गुरुवार को प्रत्याशियों ने नामांकन दाखिल किया। सबसे ज्यादा नामांकन चिन्हित ब्लॉक में हुए हैं। यहां कुल चार प्रत्याशियों ने नामांकन किया। लखनऊ में ब्लॉक प्रमुख चुनाव को लेकर कड़ा मुकाबला देखने को मिल रहा है। लखनऊ के आठ में से किसी भी ब्लॉक में कोई प्रत्याशी निर्विरोध निर्वाचित नहीं हुआ, बल्कि कुछ ब्लॉक में तो बीजेपी और सपा के अलावा कई प्रत्याशियों ने पर्चा भरा है। लखनऊ के आठ ब्लॉक में कुल बीस ब्लॉक प्रमुख पद के उम्मीदवारों ने अपना नामांकन पत्र जमा किया है। सबसे ज्यादा चार नामांकन चिन्हट ब्लॉक में हुए। इसके अलावा मोहनलालगंज और बख्शी का तालाब में तीन तीन ने नामांकन किया है। बाकी पांच ब्लॉक में बीजेपी और सपा के बीच ही मुकाबला होगा। जिस चिन्हट ब्लॉक में सबसे ज्यादा नामांकन हुए हैं, वहां बीजेपी से मंजू सिंह और सपा से शशि यादव प्रत्याशी हैं। केंद्रीय कैबिनेट का विस्तार हो गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अगुवाई में नई टीम ने काम भी करना शुरू कर दिया है। उम्मीद जताई जा रही थी कि इस कैबिनेट विस्तार में उत्तर प्रदेश के से वरुण गांधी को भी जगह मिल सकती है, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। अब इस पर पूर्व केंद्रीय मंत्री मेनका गांधी का बयान सामने आया है। मेनका गांधी का कहना है कि हम 600 से 650 के करीब सांसद हैं, ऐसे में प्रधानमंत्री कितनों को जगह देंगे, जिनको भी जगह मिली है वो अच्छा है। बता दें कि मेनका गांधी अपने दो दिवसीय दौरे पर सुल्तानपुर पहुंची थी, जहां उन्होंने ये बयान दिया। इस बुलेटिन में फिलहाल के लिए इतना ही। आप देखते रहिए News World India.